आप लोग अगर नीचे करके देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर रिसेंटली रिचार्ज विथ 120 रुपिया ड्यू दोस्तों आज का वीडियो का प्यादा इंट्रेस्टिंग है उन लोग के लिए जो एकल एक्स्ट्रीम यूज करते हैं बहुत लोग के साथ दोस्तों ऐसा हो रहा है कि उनके पास जो है मंथली रिचार्ज करने के लिए वो पैसे अभी करेंटली नहीं है वो 4-5 दिन बाद आने वाले हैं और आपका प्लान वो जो है कल एक्सपार हो जाएगा मतलब कि एक दिन बाद एक्सपार होने को रहा और अपसन जो आया मुझे तो परसनली यह काफी अच्छा लगा यह दोस्तों खासकर उन लोग के लिए जो स्टुडेंट वगएरा है या फिर वो सॉब वगएरा रन करते हैं उनका पैसे 4-5 दिन बाद आने को रहता है बट वो कनेक्शन को बंद नहीं करना चाहते हैं मजूर तो सबसे पहले तो मैं आप लोग को एटल अप को उपन करके दिखला देता हूँ टू न्यूज सर्विसेस हैं इसमें कलिक कर रहा हूँ व्यू दिटिल पर तो मैं इसमें कलिक कर रहा हूँ तो यहां पर आप लोग को दोस्तों क्लियरी दिख रहा हुआ कि 200 Mbps का प्लान जो मैंने लिया हुआ है और यहां पे जो वेलिडिती जो है 3 number तक ही है और wallet में 139 रुपीज जो है last बचा हुआ है और आप लोगोंको मैं दिखला तो अगर नीचे करते हैं तो 3 दिन बचा हुआ है 3 दिन में जो है मेरा into बंद हो जाएगा प्लान जो expire होने के साथ ही दोस्तो यह चोटा recharge का trick मैं इसलिए share कर रहा हूँ आप लोग के साथ क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनके पास जो 5-6 दिन बार पैसे आने को रहते हैं और वो लोग जो 5-6 दिन के लिए नेट बंद कर लेते हैं इसलिए जो एटल नया service इंट्रोडिस किया है इससे दोस्तो आप लोग 5-6 दिन का भी recharge कर सकते हैं तो इसके लिए मैं कर क्या रहा हूँ तो अब लोग तो आप लोग को दिखला देता हूँ कि यह recharge कितना का करना परेगा मुझे 1179 का recharge करना परेगा 39.3 रूपीज जो है एक दिन का हो जाता है मेरा net कर चार्ज मैं round figure में जो है इसे 40 रूपे कर लेता हूँ तो 40 रूपे जो है दोस्तो मैं कर कर रहा हूँ कि 3 दिन का मैं recharge कर लेता हूँ into 3 तो 1-20 रूपे का मैं आप लोग को recharge करूँगा और मैं आप लोग को दिखला हूँगा कि 3 दिन का validity जो है मेरे में बढ़ जाएगा मतला कि अभी जो है दोस्तो 139 रूपीज है wallet में और दोस्तो मैं आप लोग को 120 रूपे जो recharge करूँगा इसमें 120 रूपे जो add भी हो जाएगा और ये plan का जो validity है तीन नौबर तक ये 6 नौबर तक हो जाएगा इसे करना कैसे है तो मैं आप लोग को दिखला रहा हूँ पहले तो मैं 139 इसमें डाल देता हूँ ताकि मैं भूलू नहीं 139 अगर इसमें अगर 120 रूपे कर रिचाज करता हूँ तो प्लस 120 तो 259 रूपीज इसमें आ जाना चाहिए दोस्तो वालेट में तो इसके लिए करना क्या है दोस्तो आप लोग को ये मैं मैसेज दिखला रहा हूँ आप लोग को दोस्तो ये जो मैसेज है दोस्तो एटल की तरफ से भीजा गया है ये कोई भी third party मैसेज नहीं है उपर में देख सकते हैं ad atl ये दोस्तो मुझे हमेशा atl की तरफ से मैसेज आता है जो atl extremes related वही नमबर है तो आप लोग को इसमें जो है यहाँ पर दिख जाएगा दोस्तो कि एक link दिया गया है जिसमें क्लिक करने के बाद पे कर recharge करना है billing related information दिया गया है तो मैं करके रहा हूं कि मैं 120 रुपे जो है इसमें टाइप कर रहा हूं और मैं इतना 120 रुपे पे कर देता हूं दोस्तों यहाँ पर आप लोग दिख जाएगा notification कि यहाँ पर जो है यहाँ से आप लोग जो है इसका receipt भी देख सकते है जो रिचार्ज हुआ है और उपर में जो है message भी आ गया है एटल की तरफ से कि 120 रुपे जो है वो credit कर दिया गया है और आप लोग मैं वापस से आ जाता हूं back 120 रुपे के यह detail है और मैं home page पर आ जाता हूं two new services पर वापस से किलिक कर रहा हूं है दोस्तों इस तरीक एक information जो है और वीडियो आप लोग को पूरी YouTube पर नहीं मिलेगा आप लोग जो है चाहो तो check out भी कर सकते हो इस तरीक एक information जैसी हम लोग के पास आता है दोस्तों आप लोग के साथ से एर करता हूं तो view detail पर किलिक कर लेना है यहाँ पर ब्राइबन पर किलिक करने के बार कुछ इस तरीक एक पेज ओपन हो जाएगा जिसमें कि आप लोग अगर नीचे करके देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर recently recharge with 120 रुपिया due और अभी तक इस पर एटल के तरफ से message आ रहा है दोनों हटा रहा हम है तो यहाँ पर आप यह आप लोग दिखेगा कि recently मैंने 120 रुपिय का recharge किया है अगर आप लोग उपर ले जाओगे 259 जो है wallet में है मैं आप लोग केल्कुलेटर open कर रहा हूँ जो मैंने minimize किया था यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो कि 259 जो है वो आ चुका है और validity जो है दोस्तो मुझे 6 दिन का मिल चुका है आप लोग के लिए दिख रहा होगा दोस्तो कि 6 November तक का validity मुझे मिल गया है बहुत simple steps को follow करके आप लोग जो है 8L Extreme का छोटा pack भी recharge कर सकते हो जिससे only validity extend रहेगा बट आप लोग का speed जैसा आ रहा था speed में कोई चैंजे देखने को नहीं मिलेगा similar speed आपको मिलेगा और प्लान का validity तीन दिन चार दिन या पर दस दिन जितना दिन का भी आप लोग करना चाहते हो वह extend हो जाएगा वह भी instantly दोस्तों आज का वी वीडियो पसंद आया तो इसे like कर दें अगर इसे related कोई भी question पूछने हो तो नीचे comment सकते हैं अगर future में और वी वीडियो देखना चाहते हैं इस तरीकी के तो मेरे चैनल को जरू subscribe करते हैं Thanks for watching, take it home